नमस्कार सातियों मित्रों स्वागत है आपका मित्रों ये हीरो इलेक्टिक का हीरो इलेक्टिक ऑप्टिम है एचक्स डूवल बैट्टी की इलेक्टिक बाइक है हीरो कमपनी की और मित्रों ये आपको मैं क्या बता हूँ मुझे तीन मेने हो गया इसे इसको लिए और मैं तीन मेने हुआ इसको इसको लिए और मैं तीन मेने इसको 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 कर रहा हूँ ये ब्लिंक कर रहा है कैमरे में बट ब्लिंक नहीं करता है रियल में 6,742 किलिमेटर यह चल चुका हभ तक और इसी दराव इसमें इतनी समस्या हैं इतनी समस्या है मैं आपको क्या कह आए यह सब्से बड़ी समस्या इसकी जो फाइवर हैं ए उन थार्ड इक्वालिटी की है मतलब इतनों इसकी जो पीविसी लगी हुई यह वाला हिस्सा यह वाला हिस्सा एक दम थार्ट व्कालिटी का पेविसी जरा भी शटका लगा तुर्ण टूड़ जाता है मैं आपके क्या बता हूं साथियों पेट्रोल स्याद मैं इसका पीविसी वेल्डिंग का पैसा दे चुका हूं अभी देखें हैं यह यहां से टूड़ गया यहीं एक मने चलने के बाद इस तरह भी नहीं इधर भी है और इधर भी है डेख सकता है नीचे दोनों कि और देखिये यह यहां से है यहां से ही लाउट है यहां पे अंदर को यहीं से तूड़ चुका है यह भी हरा है और मित्रों को अब देख सकते हैं यहां भी यह इदम सटा हुआ था जब आया था यहां कभी लॉक्ट चुगा है और कि इसमें इसके अंदर आप खरंजे वेगारे पर या सिंगल रोड पर सिंगल लेजन रोड पर चलते हैं क्योंकि यह सहर गाउं है सहर नहीं है सहर यह से एक समान रोड तो होता नहीं है कुछ ने गड़े कुछ ने कुछ गड़े जरूर होते रास्त रोड पर और इसके नाति इसमें इतनी आया समस्या है सबसे बड़ी समस्या इसकी फाइबर के है एक तम थार्ड क्वालिटी का फाइबर ध्यान रहे मित्रों मैं इस प्लस मेन मैं वो गया इसके चैने लोग है कोई कहता है इनंडों कोई तो सर्विस-फ्री हे पहङ कहता है तीन सर्विस और सुनिए आपको एक रुपए नहीं लगा सर्विस सेंटर वाले सिरफ दस रुपए का ग्रिस लगाते हैं और आप से दो सो रुपए चार्च करते हैं सबसे बड़ी समस्य यह इसकी यानि एक रुपए का भी इन्वेस्टमेंट नहीं है यानि दो रुपए का तीन लेकिन मैं आपसे क्या को हूँ यह इतनी बड़ी समस्य हमित्रों आप सोच लिए यह जो 88,000-87,000 लगाएगा बिचारा क्या सोच लगाता है यार ले लेंगे एक पैसा नहीं देना है एक रुपए नहीं देना है ने सर्विस का ने पेट्रोल का लेकिन इसके जो डेलर सिप वाला काम करने लेगे इसके साथ तो आप विश्वास होजी पेट्रोल से जाधा पैसे खर्च हो जाएंगे आपके चुकि इसमें इतनी जाए सर्विस है ज्यान रहे मित्रों मेरा कंपनी से कोई लेने दिना नहीं है मैं आपको हकीकत से रूबरू करा रहा हूं ताकि आप स पैसर का पसीना पैर पे चला जाता है पैसे कमाने के लिए किशानियों के लिए बखी और उकी बाद छोड़िए तो आप पैसे को सही तरीके से सोच समझ कर इस्तिमाल करें विश्वास किजिए इसमें समझ से मैं आपको पहले दिखा दिया है अभी देख सकते हैं आप यहा यह मटगाड भी तूट चुका है अभी मैं दिखा रहा हूं आपको ध्यांस देखेंगे आपको हलका हलका दिख रहा है देख सकते हैं देख सकते हैं आप यह अंदर से भी बाहर से भी प्लास्टिक बेल्डिंग होती है मैं ने करवाया है तो पैसे आफे कही हैं लगाना आपको है समझ बूश के लगाईए मैं तो यहीं कहुंगा हाँ इस यह व्याशन आप सहरी च्छेति से रहने वाले आर तो आप ज़रूर ले सकते है यह नि आ आप कि यहाँ रोड इदम कहां चाहिए साही है जब देख सकते हैं कहां से हूं कि आप देख saakte है Wh कि आप देख सकते हैं आप सामने रोड गया हुआ है की है इसे विच्ट का रोड कि यह लेकिन इन तो विच्छ समस्या यह तो कोई समस्या नहीं है यह कि अगर अब फुल स्पीड में चलाते हैं तो लगभक बैटी वापस चड़ जाता है उपर नहीं तो यह काफी अगर आप बहुत तेसे चला रहे हैं दस किलमेटर कंटिनु चला दिये तो यह खूटी देख रहा पूरा एदम एक नमबर पर पाजागा आपको लगवरी यार बैटी क्या हो बैटी तो डिशाज होने वाली है लेकिन ऐसा नहीं है वह जैसे आप स्पीड नार्म करेंगे वापस हो बैटी उपर चली जाएगी तो इसका ध्यान रखें बाकी मित्रों पैसा आपका है लेना आपको है तो समस्दारी भी आपको दिखानी है मेरा काम बस आपको बताना है कुल मिलाकर आप अगर सहरी छेत्र है और आपको एक दब इन्ट यह पर चलाना है इन्ट नेशनल है जी से बोलते हैं राष्टी राजमार्ग अगर आप राष्टी राजमार्ग से संबंद रखें हैं तभी आप लें अन्थन ना लें हम तो हमारा यही कहना है क्योंकि हम ल पहले ही होता लेकि समस्या तो देखिए समस्या किसी को ने चाहिए वैसे तो पैसा सब इक बास है समस्या किसी को नहीं चाहिए पैसे सब के पास है यह बास सच है कोई समस्या नहीं चलना चाहता सबको आराम चाहिए आराम के लिए लोग सब कुछ करते हैं तो मित्रों आप जरूर प्रिस करें ताकि ऐसे वीडियो आप अपलोड करने के तुरंद बाद आपको मिल जाएं पाकी मित्रो कोई कमी रहे गई हो कहने में समझाने में तो माफ किजिएगा मैंने जो भी बातें बीडियो में बताई हैं कि ये बातें सtracat सत्य कि ये मेरी उलेक्टिक बाईक है मैंने ही से परचेज किया है ऐसा नहीं कि मैंने किसी का लिए उस प्रसी इसमाल करता है तो आप इस्वास किये इसमें ज़ाइं जूटी बाते नहीं है सब्सक्राइब जैदें करता हूं यदि आप चैनल पर नहय है तो सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को और बेल आइकान जरूर हिट करें और चैनल को वीडियो को लाइक भी करें आपसे निवेदन है जहिन जय भारत